हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल vidhikari में। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे Muslim vidhi जो है इससे संबंधित दूसरा वीडियो होगा यह, और इसमें हम डिस्कस करेंगे Talaq को, क्योंकि इसके पहले वाले वीडियो में हमने निकाह अर्थात मैरिज को डिस्कस किया है और किस प्रकार के मैरिज होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, किस तरह से आ, क्या है उसमें, उसका जो पूरा प्रोविज़न है हमने देखा है और वह हमारे चैनल vidhikari पर उपलब्ध है, आप उसको देख सकते हैं वहाँ से। और इस वीडियो में हम Talaq को अर्थात divorce को डिस्कस करेंगे, क्योंकि यह जो है बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और यहाँ से मेंस के साथ साथ प्री में भी बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। और इसमें क्योंकि Talaq वाला जो टॉपिक है इसमें बहुत से प्रकार के Talaq हैं, तो उन सारे में इतने फैक्ट हैं कि आप आपको मेंस के लिए बहुत कारगर होता है। और इसके साथ साथ प्री में भी इसमें बहुत से जगह पे इस तरह से प्रश्न पूछ लेते हैं कि अगर वो बहुत ज़्यादा क्लियर न रहे तो आपसे गलती होने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए हम इन सारे वीडियो को टॉपिक के रूप में रिकॉर्ड कर रहे हैं। और इसके बाद जो है एमसीक्यूज़ के लिए हम बाद में वीडियो और ले आएंगे, जिसमें हम कोशिश करेंगे कि जो अभी Talaq पे या विवाह पे और मेहर पे, इद्दत पे या जो और भरण पोषण है, दान है, वक्फ है, इन सारे टॉपिक पे जो है जितने भी एमसीक्यूज बनाए जा सकते हैं उन सारे एमसीक्यूज को हम आपको प्रोवाइड कराएं, ताकि आपको जो है बिहार की और उत्तराखंड की जो परीक्षाएं हैं, प्री वाली परीक्षाएं, उसमें जो है किसी तरह की दिक्कत ना हो। बाकी मेंस में जो है यह जो टॉपिक है यह इसके लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण होगा। तो आइए देखते हैं कि Talaq जो है यह किस प्रकार का शब्द है या इसमें कौन-कौन से प्रकार हैं Talaq के। तो अरबी भाषा में जो Talaq है इसका शब्द होता है नामंजूर करना, लेकिन Muslim law अगर देखेंगे तो इसमें इसका अर्थ होता है वैवाहिक बंधन से मुक्ति। तो Muslim vidhi के अंतर्गत कोई बालिग व्यक्ति अर्थात वयस्क व्यक्ति और आकिल अर्थात स्वस्थ चित्त व्यक्ति अपनी पति, जो पति होता है अपनी पत्नी को बिना कोई कारण बताए जब चाहे वह Talaq दे सकता है। और हनफी विधि के अंतर्गत विवशता या नशे में दिया गया जो Talaq होता हुआ वह वैध होता है, जबकि अन्य विचारधाराओं में विवशता के अंतर्गत या नशे के अंतर्गत अगर कोई Talaq दिया जाता है तो वह प्रभावी नहीं होता है। तो पति के द्वारा, चूँकि Muslim law के अंतर्गत Talaq का जो अधिकार है वह केवल पति को ही है, पत्नी जो है Talaq नहीं दे सकती है, उसको Talaq देने का कोई राइट नहीं है। लेकिन जो पति के द्वारा जो Talaq दिया जाता है वो तीन प्रकार के होते हैं। इसमें है एक Talaq है, दूसरा है इला और तीसरा है जिहार।
हालांकि पत्नी को कोई अधिकार नहीं प्राप्त होता है Talaq का, लेकिन पति जो है अपनी Talaq देने की जो शक्ति है वह डेलीगेट कर देता है पत्नी को। तो जब वह प्रत्यायोजित कर देता है या डेलीगेट करता है तो ऐसी स्थिति में जो पत्नी है वह Talaq दे सकती है, वह विवाह विच्छेद करा सकती है। इसे ही प्रत्यायोजित Talaq या Talaq ई तफवीज कहा जाता है। तो इन शब्दों को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मेंस के लिहाज से ये शब्द बहुत ज़रूरी हैं। आप मेंस लिख रहे हैं, Muslim law लिख रहे हैं, तो उसकी कॉपी में अगर आप इन सारे शब्दों को नहीं लिखते हैं तो वो एक बहुत अच्छा आंसर नहीं माना जाएगा। और क्योंकि यह जो है अरबी या उर्दू शब्द इसमें यूज होते हैं तो आप उनको यूज करेंगे तो इससे जो है एग्जामिनर जो है प्रभावित होगा और इससे पता चलेगा कि आपने डीप नॉलेज हासिल किया है। और तीसरा प्रकार है पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद। तो पारस्परिक सहमति से जो होता है वह खुला होता है और मुबारत होता है। तो आगे हम देखेंगे, इसको विस्तार से समझेंगे, खुला किसे कहते हैं, मुबारत किसे कहते हैं। तो सामान्यतः Talaq का विकल्प विवाह के दोनों पक्षकारों को प्राप्त होता है, क्योंकि Muslim vidhi में विवाह क्या है, एक संविदा होती है। परंतु यहाँ जो Muslim law है उसमें Talaq के संबंध में पत्नी से ज़्यादा अधिकार पति को प्राप्त होते हैं। लेकिन बाद में जो है मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस जो आया है, इसकी धारा दो के अंतर्गत पत्नी को भी Talaq के कुछ अधिकार दिए गए हैं। और इसके पहले जो Talaq के सारे अधिकार होते थे वह पति को होते थे। वह कभी भी किसी भी क्षण किसी भी तरीके से हंसी मजाक में, नशे में या किसी अन्य माध्यम से, वह फ़ोन के माध्यम से, पत्र के माध्यम से कोई जो पुरुष है वह महिला को Talaq दे सकता था, अभी भी दे सकता है। और लेकिन महिला को कोई अधिकार नहीं प्राप्त था। लेकिन उन्नीस सौ उनतालीस का जो अधिनियम आया है, मुस्लिम महिला विवाह विच्छेद अधिनियम, तो इसके द्वारा पत्नी को भी कुछ जो है Talaq के संबंध में राइट प्रदान किए गए हैं। तो Talaq देने के लिए सक्षमता क्या होगी, कौन सा व्यक्ति Talaq दे सकता है? तो शिया विधि के अंतर्गत और सुन्नी विधि के अंतर्गत इसमें जो है दो अलग अलग नियम हैं। तो शिया विधि के अंतर्गत जो है वह मुसलमान हो, बालिग हो, आकिल हो और मुख्तार हो, अर्थात स्वतंत्र इच्छा वाला हो और कस्द हो। तो अगर वह जो है इन पांच बातों को धारण करता है, अर्थात मुसलमान हो, बालिग हो, आकिल हो, मुख्तार हो और कस्द हो, तो ऐसा जो व्यक्ति है वह जो है पत्नी को अपने Talaq दे सकता है। लेकिन अगर सुन्नी विधि को देखेंगे तो सुन्नी विधि के अंतर्गत जो है स्थिति अलग है। तो उसमें केवल जो स्वस्थ व्यक्ति, चित्त व्यक्ति है, अर्थात आकिल है और बालिग है, वह अर्थात वयस्क है और स्वस्थ चित्त है, तो वह मुसलमान पुरुष जब चाहे बिना किसी कारण के, बिना किसी कारण बताए अपनी पत्नी को Talaq दे सकता है। तो यह जो है सुन्नी विधि है और शिया विधि के जो आधार हैं वो आपने ऊपर देखा है।
तो यदि अगर कोई पति है, चाहे वो सुन्नी हो चाहे शिया हो, अगर पति जो है अनसाउंड माइंड का है अर्थात अस्वस्थ चित्त है, तो उसके संरक्षक के द्वारा पति के हित में भी Talaq दिया जा सकता है। अब हम देखेंगे Talaq कितने प्रकार के होते हैं। तो Talaq जो है दो प्रकार के मुख्यतः होते हैं, एक होता है Talaq उल सुन्नत, दूसरा है Talaq उल विद्दत। अब Talaq उल सुन्नत जो है यह पैगंबर साहब की परंपरा के अनुसार है और यह जो है सर्वोत्तम प्रकार का Talaq माना जाता है। अब Talaq उल सुन्नत के भी दो भाग हैं, तो पहला है Talaq ए अहसन और दूसरा है Talaq ए हसन। आप इसको ध्यान से सुनिए और कोशिश करिएगा कि कहीं नोट कर लें, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। किताबें पढ़ने से बहुत बार भटकाव हो जाता है, बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं हो पाती हैं। तो आप इस वीडियो को अगर देख लेंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि Talaq के संबंध में कभी भी मेंस राइटिंग में कोई गलती नहीं होगी, प्री में तो गलती नहीं ही होगी। तो Talaq ए हसन को हम देखते हैं। सबसे पहले Talaq ए अहसन है, ये जो पहला प्रकार है। तो Talaq ए अहसन जो होता है यह Talaq का सबसे उत्तम तरीका होता है। तो इसमें क्या होगा कि पति जो है एक ही वाक्य में Talaq का उच्चारण करता है और ऐसा जो Talaq का उच्चारण होता है तो जब उस समय किया जाता है जबकि स्त्री जो है तुहर काल में होती है। तो तुहर का काल का तात्पर्य है कि वह अपनी पाक अवस्था में होती है, अर्थात उस समय उसको मासिक धर्म जो है न आया हो तो उसे ही पाक अवस्था कहा जाता है, उर्दू में से ही तुहर काल कहा जाता है। तो तुहर काल में ही Talaq का उच्चारण होना ज़रूरी है और जब Talaq का उच्चारण कर दिया गया तो उसकी अवधि बाद जो है इद्दत की अवधि का पालन करना होगा और इद्दत की जो अवधि होगी उस अवधि में संभोग से दूर रहना होगा। अगर एक बार Talaq का उच्चारण कर दिया गया अर्थात पत्नी को Talaq शब्द बोल दिया गया, उसके बाद इद्दत का पालन जारी है और इद्दत के दौरान अगर दोनों लोग जो है पति और पत्नी जो है आपस में संभोग कर लेते हैं तो वहाँ पर वह जो Talaq का प्रभाव है वह समाप्त हो जाएगा, फिर वह सामान्य उनका जो जीवन है वह चलने लगेगा। लेकिन अगर इद्दत का पूरा पालन कर लिए तो इद्दत की अवधि क्या होगी, तीन चंद्रमास है या चार माह दो दस दिन जो है, और उसकी जो अवधि अगर पूर्ण हो जाती है तो वहाँ पर जो विवाह है वह पूरी तरह से समाप्त हो जाता है। तो इद्दत की अवधि कितनी होगी, कैसी होगी, इसका हम एक दूसरे वीडियो में कंप्लीट डिस्कशन करेंगे, क्योंकि ये वह एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है और बड़ा टॉपिक है। उसमें हम देखेंगे कि इद्दत क्या होता है, उसका पालन कैसे होगा और अलग अलग जो विवाह हैं, जो नियमित विवाह हैं, अनियमित विवाह हैं, शून्य विवाह हैं या मुता विवाह है, तो उन सारे विवाहों में इद्दत की जो अवधि होगी वह कितनी होगी तो और उसका जो प्रभाव होगा वह किस प्रकार का होगा। तो इन सारी बातों को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी इसमें केवल हम जो है Talaq शब्द को समझेंगे, उसके प्रकार को देखते हैं।
अब जो Talaq ए सुन्नत है, तो सुन्नत Talaq का जो दूसरा रूप है उसको Talaq ए हसन कहा जाता है। पहला तो अहसन है जो कि सर्वोत्तम प्रकार का माना जाता है, दूसरा है Talaq ए हसन, तो यह भी एक अच्छा Talaq है लेकिन Talaq ए अहसन से कम अच्छा है। तो इसमें क्या होता है कि इसमें Talaq शब्द का जो उच्चारण है वह तीन अलग अलग तुहर काल में होता है। अर्थात एक जो अभी तुहर काल चल रहा है तो आज Talaq बोल दिया गया, इसके बाद एक महीना बाद पुनः जो है तो फिर से तुहर काल में जब स्त्री होगी तो वहाँ पर जो है दूसरा Talaq शब्द का बोला जाएगा। उसके बाद एक महीना बाद फिर से जो है तीसरी बार जबकि पत्नी तुहर काल में होगी फिर से Talaq की बोला जाएगा। तो यह जो अवधि है ये इस अवधि में संभोग नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ पर संभोग हो गया तो यह जो Talaq है वह निष्प्रभावी हो जाएगा। और यह है उसके बाद तीसरी के बाद भी फिर एक महीने का जो अवधि है इद्दत की, उसको पालन करना होगा। तो इन दोनों के बीच में यह इद्दत की अवधि है, तो इसके दौरान जो है कम से जो है संभोग नहीं होना चाहिए। अब इसमें हम देखते हैं कि Talaq का उच्चारण कम से कम तीन अलग अलग तुहर काल में किया जाना चाहिए। तो एक तुहर काल ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया। इसके बाद यदि पत्नी को मासिक धर्म होता है तो पहली बार उच्चारण तुहर काल में और तीसरी बार भी तुहर काल में ही होना चाहिए। अर्थात जब तीन बार बोला जाता है तो तीनों बार ही ऐसी कंडीशन में बोला जाना चाहिए जबकि पत्नी पाक अवस्था में हो, अर्थात उस दौरान उसको मासिक धर्म न आया हो। और नेक्स्ट है कि यदि पत्नी को मासिक धर्म न आता हो, अर्थात वह वृद्ध हो गई हो या किसी अन्य कारण से उसके मासिक धर्म बंद हो गया हो, तो ऐसी स्थिति में जो उच्चारण होगा वह तीस दिन के अंतराल पर किया जाना चाहिए। जैसे आज अंत Talaq बोला गया, इसके तीस दिन बाद फिर से बोला जाएगा, उसके तीस दिन बाद फिर से बोला जाएगा। और इस दौरान की जो एक एक महीने की अवधि है उस दौरान पति पत्नी जो है वह पृथक रहेंगे, इद्दत का पालन किया जाएगा। तुहर की इन अवधियों में संभोग नहीं होना चाहिए। अगर वह संभोग हो गया तो जो उसका जो Talaq बोला गया है उसका जो प्रभाव है वह समाप्त हो जाएगा। और तीसरे उच्चारण के बाद इद्दत की अवधि बीत जाने पर जो है वह Talaq पूर्ण हो जाता है और विवाह समाप्त हो जाता है। यह तो हो गया कि पहला जो तरीका था Talaq उल सुन्नत जिसे कहा जाता था। अब देखेंगे दूसरा जो Talaq का प्रकार है Talaq उल बिद्दत। तो Talaq उल बिद्दत जो है इसे Talaq उल बैन के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह Talaq का घृणित रूप है। और इसमें जो है सुन्नी विधि की जो सफ़ाई शाखा है और हनफी जो शाखा है इसमें ही इसे मान्यता दी गई है। बाकी की जो शिया विधि है या हनबली है या और जो सुन्नी की अन्य शाखाएं हैं उसमें इसे मान्यता नहीं दी गई है। और इसमें क्या होता है कि एक ही बार में Talaq को तीन बार उच्चारण किया जाता है और विवाह समाप्त हो जाता है। और यह एक बार अगर बोल दिया गया तो इसे रद्द नहीं किया जा सकता है। इसे ही तिहरा Talaq, तिहरा Talaq इसे ही कहा जाता है, ट्रिपल Talaq जिसे बोलते हैं, जिसको जो है अभी अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया गया और अपराध बता दिया गया है। एक सुप्रीम कोर्ट का निर्णय था उसमें।
अब हम जो Talaq का या विवाह विच्छेद का अन्य प्रकार है, जिस, जिसे जो है पति को चूँकि तीन प्रकार के जो है अधिकार प्राप्त हैं। पहला कि Talaq का है, तो Talaq को हमने देख लिया। दूसरा है इला के माध्यम से विवाह समाप्त करना या इला के माध्यम से Talaq, और जिहार है एक, इसके आगे देखेंगे। तो इला क्या होता है, इसमें जो है पति आत्मसंयम की प्रतिज्ञा करता है। तो किस प्रकार की प्रतिज्ञा करता है, तो जब कोई पति जो कि बालिग है और आकिल है, अर्थात स्वस्थ चित्त है और वयस्क है, वह खुदा की कसम खाकर कहे कि वह चार महीना या उससे अधिक समय तक अपनी पत्नी के साथ संभोग नहीं करेगा, तो इसे ही इला करना कहा जाता है। अर्थात इसमें अल्लाह की कसम खा करके यह प्रतिज्ञा की जाती है या कहा जाता है पत्नी से कि वह चार महीना या उससे अधिक समय तक पत्नी के साथ कोई संभोग नहीं करेगा, तो इसे ही इला कहा कहा जाएगा। अगर पत्नी जो पति जो है वह इला करने के बाद चार महीने तक अपनी पत्नी से संभोग नहीं करता है तो विवाह विच्छेद हो जाता है। लेकिन इला को रद्द भी किया जा सकता है। जैसे अगर चार महीने के भीतर ही वह संभोग प्रारंभ कर दे तो इला अपने आप रद्द हो जाएगा। और इस अवधि में वह मौखिक रूप से अगर इला का खंडन कर दे, अर्थात यह चार महीने के भीतर या तो मौखिक रूप से इसका खंडन कर दे या संभोग को प्रारंभ कर दे, तो ये दो कंडीशन में इला जो है समाप्त हो जाता है। अगर इसको ऐसा दोनों ये कार्य नहीं करता है और पत्नी से दूर रहता है तो विवाह जो है अपने आप समाप्त हो जाएगा। अब हम आगे देखते हैं इला के बाद जो एक अन्य अधिकार जो प्राप्त है पति को, वो है जिहार। तो जिहार का तात्पर्य है कि जो स्वस्थ चित्त और वयस्क पति अपनी पत्नी की तुलना अपनी माता या प्रतिसिद्ध नातेदारी के भीतर आने वाली स्त्री से कर दे, तो जो है यहाँ पर विवाह समाप्त हो जाता जब तक कि वह उस, उस चीज़ का प्रायश्चित नहीं कर देता, पछतावा नहीं कर देता। तो जो है पत्नी को उससे संभोग करने से इनकार करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। अब जो है प्रायश्चित कैसे करेगा, तो जिहार अगर करने के बाद जो है प्रायश्चित करके करने के जो तीन तरीके हैं, पहला है इसमें एक गुलाम को आज़ाद कर दे, या दो महीने का रोज़ा रखे, या साठ गरीबों को भोजन कराए। तो इसमें इसके माध्यम से जो है जो जिहार करने वाला जो पति है वह प्रायश्चित कर सकता है। अब देखते हैं कि जब पति पत्नी के मध्य Talaq हो जाता है तो Talaq करने वाली जो पत्नी है वह क्या पुनः जो है अपने पूर्व पति से विवाह कर सकती है? तो अगर कर सकती है तो किस प्रकार से? तो यहाँ पे है कि यदि पति ने ट्रिपल Talaq अर्थात तीन बार उच्चारण करके अपनी पत्नी को अस्वीकार कर दिया हो या उसे Talaq कर दे दिया हो और वह स्त्री इद्दत के बाद क्या करेगी, हाँ तो यहाँ पर अगर उसने तीन Talaq के द्वारा विवाह को समाप्त कर दिया और फिर वह उससे पुनः विवाह करना चाहता है तो पुनर्विवाह करने के लिए वो कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाएगी या वहाँ पर क्या लॉ है, इसको देखेंगे। तो वह जो स्त्री है वह इद्दत का पालन करेगी, इद्दत का पालन करने के बाद दूसरे पुरुष से विवाह करेगी और दूसरे पुरुष से विवाह करने के बाद वह पुरुष के द्वारा उससे का संभोग किया जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि संभोग के बिना विवाह पूर्ण नहीं माना जाता है, और संभोग के बाद उसको Talaq दे।
अब उस दूसरा जो पुरुष है अगर Talaq नहीं देता है तो यहाँ पर जो पहला पति है वह विवाह नहीं कर सकता, क्योंकि Talaq दिया जाना पूरी तरह से पति के हाथों में होता है। तो अब यहाँ प्रक्रिया ये होगी कि वह जो स्त्री है इद्दत का पालन अपने पहले पति के Talaq प्राप्त करने के बाद इद्दत का पालन करेगी। इद्दत की अवधि बीतने के बाद वह दूसरे पुरुष से विवाह करेगी। दूसरे पुरुष के साथ विवाह करने पर उसके साथ संभोग किया जाना आवश्यक होगा। अगर संभोग नहीं होगा तो विवाह पूर्ण नहीं माना जाएगा। अब विवाह जब पूर्ण हो गया तो वह जो दूसरा पति है वह उसको Talaq दे। जब तक Talaq नहीं देता है तब तक कि वह जो है वो उससे विवाह नहीं कर सकती। अब जब वह Talaq देती है तो Talaq प्राप्त कर लेती है वह महिला उस दूसरे पुरुष के साथ, तो उसके बाद फिर से वो उसे इद्दत का पालन करना होगा। और इद्दत का पालन करने जब वह पूरा हो जाता है तब वह वो स्त्री जो है अपने पूर्व पति से विवाह कर सकती है, अन्यथा नहीं। तो इसे ही हलाला की प्रक्रिया कहा जाता है और इसका जो पालन है यह बहुत ही कठिन होता है, महिलाओं के लिए बेहद अपमानजनक है। तो यही एक तरीका है जिसके तहत जो है कोई पत्नी अपने पूर्व पति से विवाह कर सकती है। अब हम देखते हैं कि Talaq ए तफवीज़ क्या है। चूँकि हमने देखा कि पत्नी होती है या जो महिला होती है उसको अपने पति को Talaq देने का कोई राइट नहीं होता है, उसको कोई अधिकार नहीं होता है। तो ऐसी स्थिति में जो पति है वह अपनी पत्नी को यह अधिकार देता है कि वह जो है Talaq प्राप्त कर सके। तो यह एक तरह से डेलिकेटेड होता है, पत्नी को पति के द्वारा Talaq का जो है शक्ति दी जाती है, इसे ही Talaq ई तफवीज़ कहा जाता है। तो आइए देखते हैं इसके अंतर्गत कोई पति या तो स्वयं अपनी पत्नी को Talaq दे सकता है या Talaq देने की अपनी जो शक्ति है वह किसी तीसरे व्यक्ति को दे सकता है। ऐसी शक्ति का प्रत्यायोजन ही तफवीज़ कहा जाता है और इसके द्वारा जो है पति Talaq देने की शक्ति को पत्नी को भी दे सकता है और पत्नी जो है पति की इस इस शक्ति का प्रयोग करते हुए यह ध्यान रहे कि स्वयं को Talaq देती है, वह अपने पति को Talaq नहीं देती है, क्योंकि उसके पास पति को Talaq देने की कोई राइट, कोई जो है पावर नहीं है। तो वह इस शक्ति का प्रयोग करते हुए महिला जो है अपने आप को Talaq देती है। अब जो है Talaq का ये दो प्रकार हो गया। जो अब हम देखते हैं कि जो है पारस्परिक सहमति के द्वारा कौन-कौन से रीति हैं जो कि पारस्परिक सहमति से दोनों पक्षकार आपस में विवाह विच्छेद कर सकते हैं। तो इसमें जो है दो प्रकार हैं, एक तो खुला है और दूसरा मुबारत है। तो खुला क्या होता है? तो खुला का तात्पर्य निर्मुक्ति है। तो इसका अर्थ है कि पति के द्वारा अपनी पत्नी पर अपने अधिकार और जो प्रभुत्व है उसका त्याग कर देना, अर्थात जो पति है वह अपनी पत्नी पर से अपने अधिकारों को समाप्त कर देता है, अपना प्रभुत्व को त्याग देता है। जबकि पति जो है पत्नी के बीच में वैमनस्य हो जाए और अपने दाम्पत्य कर्तव्यों का निर्वाह न कर सके, तो अब पत्नी को चाहिए कि वह पति को कुछ धन देकर अपने आप को विवाह के बंधन से मुक्त करवा ले। तो इस प्रकार के द्वारा जो खुला है वह पत्नी द्वारा अपने पति से एक तरह से खरीदा गया जो है Talaq का अधिकार होता है, इसे ही खुला कहा जाता है। तो इसमें जो पत्नी है वह कुछ धन देती है अपने पति को कि तुम हमको Talaq दे दो, इसके एवज में हम तुमको यह धनराशि दे रहे हैं। शिया विधि के अंतर्गत खुला के लिए पति को बालिग होना चाहिए, आकिल होना चाहिए, मुख्तार होना चाहिए और कस्द होना चाहिए। लेकिन सुन्नी विधि के अंतर्गत उसे बालिग और आकिल अर्थात वयस्क होना चाहिए और स्वस्थचित्त होना चाहिए। अब हम मुबारत को देखते हैं। मुबारत का तात्पर्य है पारस्परिक छुटकारा। तो इसमें जो है रुचि पारस्परिक होती है, अर्थात पति और पत्नी दोनों ही एक दूसरे को छोड़ना चाहते हैं और पति जो है पत्नी अलग होना चाहते हैं। इसमें वास्तव में पत्नी की ओर से जो प्रस्ताव आए या पति को ओर से प्रस्ताव आए, यह Talaq को मान्य कर देता है और पत्नी को इद्दत का पालन करना अनिवार्य हो जाता है। तो इसे ही मुबारत कहा जाता है। अब देखेंगे कि जो एक बात ध्यान रखने योग्य है कि जो Talaq होता है, Talaq के समय साक्षियों की आवश्यकता होती है। तो साक्षियों की हमने जो विवाह वाला वीडियो है आप उसको अगर देखेंगे तो उसमें हमने इसके बारे में डिस्कशन डिस्कशन किया था। तो सुन्नी होते हैं, सुन्नी में जो विवाह के समय साक्षियों की आवश्यकता होती है, तो साक्षी भी किस प्रकार के होंगे, इसमें दो पुरुष साक्षी होंगे। अगर दो पुरुष नहीं है तो एक पुरुष और दो महिला, तो इन साक्षियों की आवश्यकता होती है। लेकिन अगर शिया विधि को देखेंगे तो शिया में विवाह के समय साक्षियों की कोई आवश्यकता नहीं होती है, बल्कि यहाँ पर Talaq के समय दो पुरुष साक्षियों की आवश्यकता होती है। तो दो पुरुष साक्षी किस प्रकार के होंगे, वहाँ पर वो होंगे कि वो जो है वयस्क हों और स्वस्थचित्त हों। लेकिन जैसा कि सुन्नी विधि में एक पुरुष या दो स्त्री या दो पुरुष जो है साक्षी हो सकते हैं, लेकिन शिया विधि के अंतर्गत केवल दो पुरुष साक्षी ही होने चाहिए, महिला किसी भी तरह से जो है वह साक्षी नहीं हो सकती हैं। और इसके बाद देखते हैं कि लियन क्या है। लियन से तात्पर्य है व्यभिचार का झूठा आरोप, अर्थात जब कोई पति अपनी पत्नी पर व्यभिचार का झूठा आरोप लगाए और पत्नी को वहाँ पर यह अधिकार होता है कि वह विवाह विच्छेद करा ले, तो यह जो आरोप होता है वह किस प्रकार से लगाया जाएगा। तो यहाँ पर जो है जो पति है वह वयस्क होना चाहिए और स्वस्थचित्त होना चाहिए। वह अपनी पत्नी पर पर पुरुष गमन अर्थात किसी अन्य पुरुष के साथ उसको जो है अनैतिक संबंध का आरोप लगाए या यह आरोप लगाए कि वह जो उसके बच्चे हैं उस महिला के, वह किसी और के बच्चे हैं, वह जो पति है वह उसका बच्चा नहीं है। दूसरा आरोप यह है कि वह ऐसा जो आरोप है वह झूठा होना चाहिए और इसके बाद जो है पत्नी को Talaq के लिए कार्रवाई, कानूनी कार्रवाई करने का अधिकार प्राप्त होता है और इसके आधार पर वह विवाह की डिक्री प्राप्त हो कर लेती है। अगर जब तक वह विवाह की डिक्री नहीं प्राप्त करती है तब तक वह जो विवाह है वह कायम रहता है।
अब देखते हैं कि मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस है, इसके अंतर्गत जो है Talaq के कुछ ग्राउंड बताए गए हैं और इन्हीं आधारों पर यह जो है महिला को अर्थात पत्नी को जो है Talaq का आधार दिया गया है। तो यह धारा दो के अंतर्गत ऐसे आधार दिए गए हैं और यह आधार केवल पत्नी को प्राप्त है और इन्हीं आधारों पर जो पत्नी है वह Talaq प्राप्त कर सकती है। तो वह आधार कौन-कौन से हैं कि यदि जो है पति चार साल से लापता है, उसका जो है दो साल तक जो है भरण पोषण करने में उपेक्षा करता है या असफल रहता है, पति को सात साल या उससे अधिक का कारावास हो गया है, या पति ने बिना किसी उचित कारण के तीन साल तक अपने दायित्वों का निर्वहन नहीं किया है या अपने जो दाम्पत्य दायित्व हैं उनका पालन नहीं किया है, और विवाह के समय पति जो है नपुंसक था और अभी भी वह नपुंसक बना हुआ है, तो इस आधार पर भी जो महिला है वह Talaq के लिए आवेदन कर सकती है। पति दो साल से पागल हो गया है या कुष्ठ रोग से या असाध्य उग्र किसी रतिजन्य रोग से पीड़ित हो गया है, या पत्नी जो है अपनी वयस्कता का विकल्प, वयस्कता का विकल्प से तात्पर्य है कि उसका विवाह जो है पंद्रह वर्ष की आयु में उसके पिता के द्वारा या संरक्षक के द्वारा कराया गया था और अभी तक उसमें संभोग नहीं हुआ है, तो ऐसी स्थिति में जब वह महिला जो है अठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर लेती है तो वह उस विवाह को अस्वीकार कर सकती है। इसके साथ साथ जो पति है वह निर्दयता का भी दोषी है। तो इन आधारों पर जो है जो महिला है वह Talaq की मांग कर सकती है। इस प्रकार से यह जो है टॉपिक कंप्लीट हुआ और हम उम्मीद करते हैं कि यह जो वीडियो है आपकी किसी भी प्रकार की जो कन्फ्यूजन होगी उसको दूर करने में सहायक होगा और यह जो Talaq वाला टॉपिक था उसको आपको समझने में ईजी बनाया होगा। और इसी प्रकार के और भी वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़िए, उसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ उसको शेयर कीजिए, और इसके ताकि हम जो है जैसे भी और कोई वीडियो अपलोड करें वह आपकी आपकी मोबाइल तक, आपके फ़ोन तक उसको पहुंच सके और आप उसका लाभ उठा सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक चैनल पर बने रहिए। धन्यवाद।